नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है, जहां हम आपको दैनिक राशिफल से अपडेट करते हैं और आपको बताते हैं कि कैसा रहेगा आपका दैनिक राशिफल 3 मई 2024, 3 मई 2024 शुक्रवार क्रिश्न पक्ष, दश्मी है, आज शुक्रवार है, अगर कोई शुप कार्य करना चाहते हैं, तो राहुकाल का समय जरूर नोट कर ले, इस समय कोई शुप कार्य न करें, आज राहुकाल 10 बचकर 38 मिनट एम से 12 बचकर 18 मिनट पी एम तक रहेगा, नक्षत्रों की बात करें, तो आज शदभीशा का योग है, चंद्रमा आज च राशिफल ताकि आप अपने आगामी कार्यों की तयारी कर सकें, हमारे चैनल पर आपको रोज नई-नई जानकारी और राशिफल मिलेगा, इसलिए आप हमें सब्सक्राइब करें, ताकि आप कोई भी अपडेट न छोड़ें, मेश राशी, कल कार्यक्षेत्र में आपकी कार राशिफल नई-जाब होने की संभावना है, लोगों की सेवा में शान्ती, कुछ नया खरीदने की योजना बन सकती है, पत्नी के साथ यात्रा हो सकती है, रिष्टेदारों से परेशानी हो सकती है, मित्रों के सहयोग से अच्छे कार्यों हो सकते हैं, दोपहर तक व्यापा लाब मिल सकता है, किसी के कहने पर उत्तेजित न हो, पारिवारिक कला दूर करने के लिए योग बहुत सारे शब परेशानी का कारण बन सकते हैं, आर्थिक द्रिष्टी से दिन अच्छा रहेगा, परिवार के साथ बाहर घूमने की संभावना अतिरिक्त खर्चों के लिए बचत कम होगी, मिथुन राशी, कल का दिन अच्छे वक्ता के रूप में ख्याती मिल सकती है, प्यार को लेकर बहुत सावधान रहें, धोका मिलने की आशंका है, बात करने के लिए सही व्यक्ती ढूने, बड़ों की सलाम आने, घर में चोरी होने का खत्रा है, कार्यक्षेत को लेकर चर्चा हो सकती है, नेत्र रोग बढ़ सकते हैं, करक राशी, कल आर्थिक स्थिती थोड़ी कमजोर हो सकती है, प्रेम संबंधों में अधीरता से बचें, आप माता-पिता से अच्छे संबंध बने रहेंगे, नई नौकरी की तलाश करनी पढ़ सकती है, विरोध रोध से कार्य में बाधा आ सकती है, पुलीस की समस्याओं का होगा समाधान, सिंग राशी, कल का दिन किसी भी गलत काम पर पच्चतावा करें, भले ही दिन भर कारोबार अच्छा चलता रहे, बाद में उलजने पैदा हो सकती है, संपत्ती खरीदने का अच्छा समय है, वा अपनी समस्या के बारे में किसी को न बताएं, किसी छोटे से लाभ लेना पड़ सकता है, शुगर की समस्या से पीरित हो सकते हैं, कन्या राशी, कल का दिन कार्यस्थल पर जिम्मेदारियां पूरी करने में दिक्कत आ सकती है, स्वाप्चार में बहुत सारा पैसा खर्च हो सकता है यात्रा की योजनाएं बाधित हो सकती है प्रेम उलजनों से मुक्ती मिलेगी खर्चों पर थोड़ा अधिक ध्यान देना चाहिए शरीर में कई तरह की बीमारिया बढ़ सकती है दामपत्य जीवन में मनमुटाव दूर होंगे संतान की बुधी क्षीन हो सकती है लंब साय में जटिलता पर काबू पाने का यहां अच्छा समय है घर में महमानों के आगमन का योग नजर आ रहा है कर्ज चुकाने के लिए की गई बचत बाधित हो सकती है माता पिता से अकारण विवाद हो सकता है ससुराल वालों की मदद करनी पड़ सकती है संतान के रोजगार का योग मित्रों से अनबन हो सकती है अपनी इच्छानुसार कार्य होने से मन संतुष्ट रहेगा फृष्चिक राशी कल के दिन कार्यक्षेत्र में लोगों से बहुत ज्यादा अपेक्षा न करें संतान को लेकर थोड़ी चिंता रहेगी कार्यस्थल पर सहकर्मियों से मद अच्छी है लेकिन कुछ खर्चे भी रहेंगे हर किसी से बहुत ही समझदारी से बात करें आपको किसी से व्यापारिक लाभ मिल सकता है धनु राशी कल का दिन आपको अपनी प्रतिभाव व्यक्त करने का अफसर मिलेगा जिम्मेदारियों की पूर्ती को लेकर पत्नी से मन दे तो ही बहतर है यात्रा की योजनाय बाधित हो सकती है पडोसियों की मदद करने से बदनामी हो सकती है मकर राशी कल के दिन दामपत्य संबंधों में प्रगाड़ता बढ़ेगी आपके विशेश प्रयास सफल नहीं हो सकेंगे अगर आप जूर का सहारा लेंगे तो आप की पोल खुल सकती है यदि संपत्ती को लेकर भाई भनों से जगड़ा हो रहा है तो उसे सुलजा लें दोस्तों से विवाद सुलज सकते हैं कमर के नीचे दर्ध हो सकता है आर्थिक स्थिती भैतर रहने वाली है किन्तु धन का अपव्याय करने से बचें मित्रों के साथ आ कोई पुरानी समस्या सुलज सकती है आपको अपनी प्रतिभा दिखाने का मौका मिल सकता है माता पिता पर अतिरिक्त लागत लागू हो सकती है गरीब लोगों की मदद करना खुशी की बात है व्यापार में शुब समाचार मिल सकता है रक्तचाप को लेकर चिंताएं कल का दिन किसी परिशान व्यक्ती की मदद करनी पड़ सकती है सडकों पर बहुत सावधान रहें उच्च शिक्षा के लिए शुब योग है खर्च बचत से अधिक हो सकता है आपका कोई परिचित घर आ सकता है जरूरी काम निप्टाने के लिए अच्छा दिन है अत्यधिक आकरशक अफसरों की तलाश में न जाना ही बहतर है महंगा भोजन बढ़ सकता है प्रियजनों से प्यार मिलेगा ज्वैलर्स के लिए दिन अच्छा है इस प्रकार सभी राशियों के लिए दैनिक राशिफल विभिन रहेगा आप अपने राशी के अनुसार निरने ले और अपने लक्षयों की और अग्रसर हों यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेर करें धन्यवाद